नमस्कार दोस्तों, प्रणाम, आदाब, जय हिंद हिंदुस्तान। मैं अतुल अवस्थी स्वागत करता हूं आप सभी का इस दोपहर एक बजे रियल रफ्तार reasoning के 90 डे के ब्लॉकबस्टर शो में। दोस्तों ये 90 दिनों के शो में मैंने आपको बताया था और आज इसका डे पांचवा है। दोस्तों आज पांचवा दिन पढ़ा रहा हूं। मैं आपसे फिर बोल रहा हूं कि मैंने आपको अभी तक जितना कुछ भी पढ़ाया है, पांच दिन मैंने क्लास ली है, आगे मुझे पूरे पचासी दिन और क्लास लेने हैं। और मैंने आपसे जो वादा किया है कि धीरे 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 लेवल बढ़ाता जाऊंगा, जीरो टू हंड्रेड हम चलेंगे और आपकी जो भी कष्ट, समस्या, दुविधा, बाधा, तकलीफ, पीड़ा, जो कुछ भी है वो सारी चीजें मैं यहां पे दूर करता चलूंगा। लेकिन अगर आपके क्वेश्चन करने के अंदाज और तरीके को अगर मैंने नहीं बदल दिया तो मेरा नाम भी अतुल अवस्थी नहीं। दोस्तों याद रखिएगा, जितने लोग मेरे साथ जुड़ते हैं, कपिल तिवारी, हिमांशी सिंगल, सरोजा और मुस्कान छाबरा, प्रिया सिंह, यशिका सैनी, आप सभी ये जानते हैं कि आपका जो स्तर है वो पहले से भी और बेहतर और शानदार और जबरदस्त करने के लिए मैं हमेशा तत्पर रहता हूं। तो जल्दी से सेशन को लाइक एंड शेयर करें, आज के सेशन को एंजॉय करें और मुझे जरूर अंत में यह बताइएगा कि सर आज की क्लास आपको कैसी लगी और आज की क्लास से आप कितना मोटिवेटेड हैं और आपके अंदर कितना कर्रा बाउंस बैक आया है कि सर अब कोई भी क्वेश्चन हो एकदम चुटकियों में सॉल्व कर दूंगा, एकदम ऐसा सॉल्व करूंगा कि दुनिया बोले कि यार इस बंदे में दम है। याद रखना, अभी तक चैनल लाइक शेयर सब्सक्राइब नहीं किया तो कर देना दोस्तों, इस वीडियो की लिंक को कॉपी पेस्ट कर दो यार, मैक्सिमम लोगों तक इस वीडियो के लिंक को पहुंचा दो। और आज देखेंगे जबरदस्त, शानदार और एक नंबर क्वेश्चंस। तो चलो सेशन की शुरुआत करते हैं, देर नहीं करते। कमेंट बॉक्स में लिख दो दद्दा कि सभी रेडी हैं। यहां पे गुंजन बहुत जल्दी, आकाश सिंह भैया बहुत जल्दी शुरू हो जाएगा, ममता जीना हमारे साथ है, संदीप है हमारे साथ, सभी हमारे साथ जुड़े हैं। तो जल्दी से सेशन को लाइक एंड शेयर ठोक दो, बस इतना सा कर दो जल्दी से, जहां तक तुम्हारी रीच है वहां तक इसे शेयर कर दो, ठीक है ना दोस्तों। यहां पे आपको बता दें कि आपको पता है, ये बात शायद कुछ ही लोग जानते होंगे, आपको एक ऐसा कूपन कोड मिल रहा है जिससे adda247 में कुछ भी परचेस करो, वो चाहे बैंक हो, एसएससी हो, टेक्ने टीचिंग हो, आईआईटी जेई हो, इंजीनियरिंग हो, डिफेंस हो, यूपीएससी हो, कुछ भी परचेस करो, आपको Y272 ये कूपन कोड लगाना है। और ये कूपन कोड याद रखिएगा आपको सबसे ज्यादा, और अभी तो डबल वैलिडिटी इस बैक मेरे भाई, डबल वैलिडिटी चल रही है, बस एकदम धुआं धुआं उड़ा दो और एकदम पागल कर दो दुनिया को कि भैया इस बार एक साल में सिलेक्शन लेके दिखाएंगे, एक साल वाला लोगे ये साल तुम्हारे काम आएगा, अगले साल तुम्हारे भाई के काम आएगा, दो साल की वैलिडिटी मिल जाएगी, यानी एक साल की वैलिडिटी फ्री मिल रही है, ठीक है ना। तो चलो दोस्तों आज का देखते हैं थॉट ऑफ द डे, आखिर आज का थॉट ऑफ द डे क्या है, फिर आज के सेशन का कर्रा बाउंस बैक लेंगे कि हम क्या कुछ लेकर आए हैं।
देखते हैं लकी का क्या कहना है। लकी कहना है कि अगर ख्वाहिशें कुछ अलग करने की है, जरा गौर से सुनना कि अगर ख्वाहिशें कुछ अलग करने की है तो दिल और दिमाग के बीच बगावत लाजमी है। बिल्कुल सही बात है कि दिल और दिमाग के बीच बगावत लाजमी है। दिल कुछ और कहता है, दिमाग कुछ और कहता है, और फिर इसी कश्मकश में बच्चा परेशान हो जाता है कि सर कोई गाइड नहीं करता, मैं क्या करूं, बैंक देखता हूं तो इंग्लिश नहीं आती, एसएससी देखता हूं तो एडवांस मैथ नहीं आती, क्या करें, कुछ समझ में नहीं आ रहा है। तो दोस्तों जब भी दिल दिमाग इंबैलेंस हो जाए तो किसी एक चीज को एक दिन अपने आप को टाइम दो और ये जज करो कि तुम्हें क्या जरूरी है, तुम्हें क्या चाहिए। तो थैंक यू सो मच. और चलिए आज के सेशन की शुरुआत करें। लाइक शेयर ठोको। और दोस्तों कल का होमवर्क ये है, जल्दी से होमवर्क का जवाब बताओ और जल्दी से आज के सेशन की शुरुआत करते हैं। जल्दी गो अहेड। आप अगर होते कल की क्लास में, ये क्वेश्चन मैंने दिया था, आंसर बताएं क्या होगा इसका, जल्दी। थैंक यू. कोरोना मरोना क्या बात है, हिमानी सिंह है ना, thank you so much Himani. अब जरा सोचो, यहां पे किसी ने कहा क्वेश्चन क्या होगा। दोस्तों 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 मेरे रेगुलर क्लास करने वाले विद्यार्थियों, जरा एक बात बताओ, अतुल अवस्थी की बात में कितना दम है? बहन जीरो जनरेशन है क्या? फिर से बताने की आवश्यकता है? जितने लोग मेरी ये सीरीज देख रहे हैं, जो पूरी रेगुलर मेरी सीरीज देख रहे हैं, उन सबको पता है अतुल अवस्थी सर ने एक बार नहीं 500 बार बताया है कि grandfather grandmother second generation होता है, मदर फादर चाचा चाची मामा मामी मौसा मौसी बुआ फूफा ये सब फर्स्ट जनरेशन होता है, ब्रदर सिस्टर जीरो जनरेशन होता है, सन या डॉटर माइनस वन होता है, ग्रैंड सन या ग्रैंड डॉटर माइनस टू होता है, यानी ये माइनस वन है, ये वन है और ये वन है। अब करना कुछ नहीं है, एकदम इजी है। जेड से आर का क्या रिलेशन है, जेड से आर का क्या रिलेशन है, तो सबसे पहले जेड का जेंडर बताओ क्या है, जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताओ जेड का जेंडर क्या है। तो डॉलर का मतलब क्या है, बोले A is a mother of B, यानी जेड क्या है, फीमेल है। तो आई एम रियली सॉरी मेरे भाई, ग्रैंडफादर आंसर जिंदगी में नहीं हो सकता। बोले ठीक है, अब ए डॉलर का मतलब क्या है, मदर, हैश का मतलब क्या है, फादर। वन प्लस वन बराबर क्या आया, बोले सर टू आया। टू का मतलब होता है ग्रैंड, टू का मतलब होता है ग्रैंड, बताया है ग्रैंड बताया है। और याद रखना ग्रैंड है तो फिर ग्रैंड में केवल फीमेल एक ही बंदा होता है जो कि ग्रैंड मदर होता है। ये सारी चीजें गलत हो गई और आंसर बिल्कुल सही हो गया बिना सॉल्व किए, बिना सॉल्व किए। और याद रखना ये पांच नंबर के क्वेश्चन जरूर पूछे जाते। बहुत ही शानदार, बहुत ही शानदार, लाजवाब, जबरदस्त, शानदार। और यहां पे पूरे हिंदुस्तान से जो बच्चे आंसर किए उन सब के लिए दोस्तों आज आप आंसर करेंगे, कल मैं आपका नाम दिखाऊंगा पूरे हिंदुस्तान को। एक बार जोरदार तालियां बनती है दोस्तों, एक बार जोरदार तालियां, बहुत ही शानदार। ज्योति पटेल ने सबसे पहले जवाब दिया था, अंकित सिंह, यशिका सैनी, पलक शुक्ला, प्रियंका साहू गुंजन है यहां पे, रोहित, प्रिया वर्मा, कपिल तिवारी, विवेक अग्रवाल, निर्मा, ये जितने लोग, ये तो भैया हंड्रेड परसेंट जवाब सही था ही। लिसन, बहुत इंटरेस्टिंग चीजें हुई हैं, हंड्रेड परसेंट ये जवाब तो था ही, और इंटरेस्टिंग फैक्ट ये है कि यहां पे भी हंड्रेड परसेंट जवाब सही है।
यहां पे भी 100% जवाब सही है, ये बात याद रखना। 100% आंसर यहां पे इतने लोगों का सही है, इन सबके लिए जोरदार तालियां होनी चाहिए। और याद रखना, इस तरीके के सेशन को आप सभी से मैं कहता हूं कि जरूर देखा करें। इस तरीके से पूरे हिंदुस्तान में, जैसे यहां पे लोग, लोगों का नाम है, सेम उसी तरीके से लगभग 100 प्लस लोगों ने मेरे कमेंट बॉक्स में जवाब दिया था। इन सबका नाम पूरा हिंदुस्तान आजीवन देखेगा, क्योंकि ये वीडियो यूट्यूब पे पड़े रहना है। तो जल्दी से लाइक एंड शेयर करो और जल्दी से बताओ आज के सेशन की शुरुआत करूं, जल्दी से बताओ आज के सेशन की शुरुआत करूं। और आज के वीडियो के बाद भी आप कमेंट बॉक्स में अपना व्यू डालेंगे कि आज के क्वेश्चन, होमवर्क का क्वेश्चन का आंसर आप क्या देंगे, ठीक है ना। तो सिर्फ भास्कर यहां पे भी है, हाँ देख लो एक बार फिर से चेक कर लेना, तुम्हारा नाम जरूर होगा। कुछ नाम, अगर एक नाम मेरे पीछे छुप जाता है तो मैं उसके बारे में नहीं बता सकता, लेकिन याद रखना सारे नाम है, एक भी कमेंट मैंने छोड़ा नहीं है, not a single comment, ठीक है ना। चलो आज का पहला क्वेश्चन आपके सामने, लॉजिकल reasoning से शुरुआत है। 90% लोग भावनाओं में बह जाएंगे, गारंटी लिखते हैं। और याद रखना, लॉजिकल reasoning में भावना, फीलिंग्स, उदार, इन सब की कोई जगह नहीं होती। फीलिंग्स की कोई जगह नहीं है, याद रखना, फीलिंग्स की कोई जगह नहीं है। जल्दी से सोचो यहां पे जवाब क्या होगा। क्या भारत को कश्मीर को, क्या भारत को कश्मीर को पाकिस्तान को दे देना चाहिए? Should India give away Kashmir to Pakistan? पहला, नहीं, कश्मीर एक खूबसूरत राज्य है, ये भारत के लिए बहुत सारी विदेशी मुद्रा अर्जित करता है। No, Kashmir is a beautiful state, it earn a lot foreign exchange for India. दूसरा है, yes this would help settle conflicts. जल्दी से सोचो क्या होगा, तुम क्या कहोगे? दोस्तों यदि आप अपना यह बात कहें कि नहीं हम नहीं दे सकते क्योंकि कश्मीर एक खूबसूरत राज्य है जो भारत के लिए बहुत सारी विदेशी मुद्रा अर्जित करता है, क्या तुम्हारे घर में ग्रैंडफादर यानी तुम्हारे दादा इसलिए जिंदा हैं क्योंकि उनकी पेंशन आती है? मतलब अगर मेरी बात सही लगे तो मुझे बताना, क्या तुम अपने दादा के लिए, दादा का इसलिए सम्मान करते हो क्योंकि उनकी पेंशन आती है? पेंशन ना आ रही होती तो उनको गला घोट के मार दिए होते। बोले अरे सर क्या बात करते हैं, वो तो हमारे घर की धरोहर है। इसी तरीके से कश्मीर जो है वो भारत की धरोहर है। इसका ये कतई मतलब नहीं है कि वो हमारे लिए विदेशी मुद्रा अर्जित करता है इसलिए हम इसे पाकिस्तान को ना दें, ना, वो हमारे सर का ताज है इसलिए ये गलत है। ग्रैंडफादर को इसलिए सुरक्षित नहीं है कि उनकी पेंशन आती है, याद रखना। दूसरी बात, इस तरीके के सेटलमेंट कभी भी सही नहीं होते हैं जहां पे, हाँ बिल्कुल सही बात है। तो यहां पे दूसरी भी एकदम सरासर गलत होगा, ये सरासर गलत होगा, दोनों ही बिल्कुल गलत होंगे। तो इन बातों को याद रखिएगा, नीट क्लीन जवाब देना बिल्कुल सही होगा, ठीक है। अगर किसी चीज को सेटल करना है तो जरूरी नहीं कि हम असंवैधानिक करें, एकदम नीचे गिर के काम करें। जो चीजें हमारे संवैधानिक रूप से सही हैं हम सिर्फ उसी चीज का अनुसरण करेंगे। अभी इसका आंसर बताओ, घर की धरोहर है वो हमारे ग्रैंडफादर, बिल्कुल सही बात है। अब इसका आंसर सोचो, मैंने आपको बोला था ये चरण स्टेप बाय स्टेप क्वेश्चन किया करो, ये स्टेप बाय स्टेप क्वेश्चन किया करो। बोले सर नहीं समझ में आता, थोड़ा सा और इसको क्लियर करिए, मैं तुमको बताता हूं, ध्यान से सुनना मेरी बात, उचित लगे तो समर्थन करना कि सर सही बोल रहे थे।
उसने क्या बोला, if the positions of first and fourth digit are each number is interchange. पहले तो अगर 7632 लिखा है तो आप पहले इसे बताओगे इसका फर्स्ट किधर है। 90% लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि सर 7632 लिखा है तो इसका फर्स्ट किधर है। तो याद रखना आप इसको पढ़ोगे कैसे, इसको 7632 पढ़े हो ना, 7632, तो याद रखना फर्स्ट ये है और फोर्थ ये है, यानी 1 2 3 4 ये ऐसे है। ये बात याद रखना, कंफ्यूज नहीं होना। उसने कहा कि ये सीरीज है, the position of first and fourth digit are are each number are interchange. अगर पहले और चौथे को इंटरचेंज कर दिया जाए, पहले और चौथे को इंटरचेंज कर दिया जाए, मतलब उसने क्या किया कि उसने कहा कि अगर 7 को यहां कर दें, 2 को यहां कर दें, 6 को यहां कर दें, 4 को यहां कर दें, 3 को यहां कर दें, 2 को यहां कर दें, 5 को यहां, 8 को यहां और 2 को यहां, 6 को यहां, आपस में इंटरचेंज कर दें, ये टास्क कंप्लीट हो गया। अब कॉमा के बाद पढ़ेंगे, Which of the following will be the second digit of the third highest number? जो थर्ड हाईएस्ट नंबर होगा उसका सेकंड डिजिट क्या होगा? तो पहले सबसे हाईएस्ट नंबर तो बन रहा है 8325, बोले हाँ, फिर उसके बाद बन रहा है 6532 और थर्ड हाईएस्ट बन रहा है ये वाला नंबर, बोलो हाँ या ना। तो इसका सेकंड और थर्ड तो भैया 3 ही है, तो हम सीधे बोल सकते हैं 3 will be the right answer. हम ये बोल सकते हैं 3 will be the right answer. बहुत ही शानदार, बहुत ही लाजवाब, एक नंबर। और इसीलिए मैं एकदम प्रैक्टिकल तरीके से लिख के समझाता हूं, अगर मेरी राइटिंग नहीं समझ में आएगी तो जल्दी से आंसर बताओ। I think ये 11 सेकंड का क्वेश्चन है दोस्तों, प्लीज मुझे 11 सेकंड में टाइमर बंद करने दो, क्योंकि बहुत ही शानदार, बहुत ही शानदार। पहली बात तो मैं उनके लिए ताली बजाना चाहता हूं, अगर 100 में से 10 लोगों ने भी अगर इसका 11 सेकंड में जवाब दिया है तो दोस्तों आपकी स्पीड धीरे-धीरे उस लेवल पे पहुंचने वाली है कि अगर एग्जाम में जब reasoning का सेपरेट अगर काउंटडाउन चलेगा तो तुमको भी कोई दिक्कत नहीं होगा, आराम से ऐसे करके बैठोगे, बोलोगे सर हो गया सर, इतना टाइम नहीं चाहिए मुझे, क्योंकि मेरे पेपर करने का अंदाज जो है ना वो दुनिया से अलग है। मैंने कहा क्यों? बोले सर देखिए यहां पे ग्रेट लिखा हुआ है, हमने कहा हां बेटा ग्रेट लिखा हुआ है। बोले सर मेरी निगाहें सिर्फ ग्रेट ढूंढती हैं और इन दोनों में ग्रेट के सिवा कुछ भी कॉमन नहीं है, और यहां पे के थ्री ई है, यहां पे भी के थ्री ई कॉमन है, तो ये दोनों एक दूसरे का कोड हो जाएगा। तो सर ये सिर्फ 11 सेकंड का क्वेश्चन था और इसको मैं सिर्फ 11 सेकंड में ही सॉल्व करूंगा। शानदार। अगर मैं मानता हूं आसान है, लेकिन क्या आपने इसे 11 सेकंड में सॉल्व किया? आसान था, I accept it, but क्या 11 सेकंड में सॉल्व किया? यह जरूरी बात है। इसका आंसर सोचो। जानबूझकर आजकल सिलॉग ऐसे लिखा जाता है, अब सिलॉग जानबूझकर ऐसे लिखा जाता है, पहले डायरेक्ट नाम लिख दिया जाता था, अब इस तरीके से लिखा जाता है। जल्दी से बताओ। बहुत ही बढ़िया यशिका, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। जन्नत बानो, बहुत ही शानदार, बहुत ही शानदार, लाजवाब, लाजवाब, बेहतरीन। अब सुनो मेरी बात सुनो, मेरी बात सुनो। देखो जब भी ऐसा बोले ना मोहब्बत से साफ सुथरा बना दो। बोले सर कैसे? मैंने कहा देखो पहले इसको देखो, हाँ सर देख लिए सर ये गलत है। अरे यार हमने कहा सुनो तो, डायग्राम तो बनाओ। बोले सर एक बात याद रखिएगा, जब देवताओं की बात की जाए, जब यहां पे अगर देवता हैं, जब यहां पे 100% पॉजिटिव है तो राक्षस कभी भी 100% कंसीडर नहीं होंगे। In a positive statement negative conclusion never be follow with 100%। Listen what I am trying to say, in a positive statement both are positive statement and negative conclusion never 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 be follow with 100%। Positive statement में नेगेटिव कंक्लूजन कभी भी सही नहीं होगा, पहली बात। बहुत ही शानदार। अब उसने बोला कि देखो यहां पे क्या है, 1 है, ये एसी है। बोले सर ठीक है, some AC are 2 oblique BC, बोले हां सर ठीक है। फिर बोला सम 3 एसी आर 1 एसी। अब जरा देखो, एक ऊदपुर दूसरा महमूदपुर है, बोले हां गुरुदेव। अब बताओ 3 एसी और 2 इनका आपस में कोई रिलेशन है? इनका आपस में कोई रिलेशन है? बोले नहीं सर ये भी गलत है। और लिसन, अरे सावधानी हटी और सब्जी पूड़ी बटी, याद रखना है दोनों गलत, लेकिन ये आइदर और है, आइदर और है। बोले सर कैसे? 3 यस सर आपको बोलना है, 3 यस सर बोलना है। अगर 3 कबूल है तो यानी निकाह कंफर्म है, 3 कबूल है, element same yes, both wrong yes, both conclusion must be combination of positive and negative yes, होना चाहिए, है भी, 3 यस सर हो गए, याद रखना। अगर इसमें से एक भी नो हो जाता तो ये नाइदर नॉर हो जाता, अगर एक भी नो होता तो ये नाइदर नॉर हो जाता। एलिमेंट सेम यस, दोनों रॉन्ग यस, और बोथ कंक्लूजन पॉजिटिव नेगेटिव का कॉम्बिनेशन है, सम के साथ नो है, बिल्कुल सही बात है, इट्स आइदर और। बहुत ही शानदार, बहुत ही उम्दा, जल्दी बताओ, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही शानदार। टाइमर का साउंड आ रहा है, रुक जाओ 2 सेकंड में बंद, बंद कर दे रहा है, बंद कर दे रहा हूं, क्या बात करते हो, अब नहीं आएगा, अब देखना नहीं आएगा, जल्दी सोचो। कर दिया, कर दिया, कर दिया, अर्पित कर लिया। पार्ले जी क्या हाल चाल है भैया? विश्व शाह, जीवन कुमार सिंह, बहुत ही बढ़िया। आप सुनो रे बाबा, कुछ नहीं, जी से एन जाना है, जी से एन जाना है। देखो लोगों, देखो जैसे महिलाओं की झांव झांव कैसे होती है, ऐसे ऐसे झांव झांव होती है, मतलब झांव झांव इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू झगड़ा, मतलब झांव झांव कहते हैं ना, ऐसे तुम कौन हो, तुम कौन हो, ऐसे झगड़ा करते हैं, तो इसे कहते हैं नो रिलेशन, इनमें झगड़ा हो रहा है, तिवराइन मिसराइन से झगड़ा कर रही हैं। इसमें, इसमें बोले तो भैया नायक नायिका से बात नहीं करता, जाओ आज से हम तुमसे बात नहीं करेंगे, रात में 10 से सुबह 2 बजे तक कॉलिंग बंद, तो इसे कहते हैं नो रिलेशन। तो चाहे ये हो चाहे ये हो, ये दोनों नो रिलेशन होता है। जी से एन की तरफ गए, जी से एन क्या हो रहा है, झांव झांव हो रहा है, क्या हो रहा है, झांव झांव हो रहा है, और ये नायक नायिका वाला नो रिलेशन है। तो ये झांव झांव मतलब समझते हो कि नहीं, आपस में बहसबाजी करना, ठीक है ना, तो ये गलत हो गया। ए से एस जाना है तो बोले सर बस ए से एस में तो ये ग्रैंडफादर आ गए तो ये कंसीडर होंगे नहीं, A is greater than S, second will be the right answer. बोलो बात सही है कि नहीं? मेरे ख्याल से टाइमर का साउंड अब बंद हो गया, अब नहीं आ रहा है साउंड, अब उसका, अब उसका साउंड नहीं आ रहा है, मैंने चेक कर लिया, अब नहीं आएगा। चलो आंसर बताओ। मुस्कान बहुत बढ़िया, जल्दी से अंगूठे वाला बटन दबा के लाइक शेयर ठोको यार, अगर मजा आ रही है तो जल्दी से पहले लाइक एंड शेयर ठोको।
इसको स्टेप बाय स्टेप किया करो, सब कुछ एक साथ पढ़ोगे ना तो कंफ्यूज हो जाओगे, एकदम कंफ्यूज हो जाओगे। एक साथ किया करो इसको। जरा देखो तो, अगर उसने बोला if all the numbers are arrange in ascending order based on third and the, uh, uh, third digit of the number, उसने बोला कि ये देखो 1 2 3, इस नंबर के आधार पर, इस तीसरे नंबर के आधार पर इनको बढ़ते हुए क्रम में रखा जाए। तो पहले रुक जाओ ना, पहले ये मेरे पास सीरीज थी और इस नंबर के आधार पर बढ़ते हुए क्रम 1 के बाद 2, 2 के बाद 3, 3 के बाद 5, 5 के बाद 8, यानी तीसरे वाले नंबर के आधार पर अगर बढ़ते हुए क्रम में रखा जाए तो ये देखो, ये देखो बढ़ते हुए क्रम के आधार पर रखा गया तीसरे नंबर के आधार पर, यानी यहां पे 1 आया, फिर यहां पे 2 आया, यहां पे 3 आया, यहां पे 5 आया, यहां पे 8 आया, रख दिया। बोले हां गुरुदेव रख दिया। अब इतना हो गया, अब आगे पढ़ते हैं। देन, अब देन के बाद पढ़ते हैं what is the sum of numbers thus formed which the second from the right, uh, and the number which is second from the left. अच्छा अब सोचो, अब उसने बोला कि, अब उसने क्या बोला, व्यवस्थित किया जाता है तो इस प्रकार बनी नई संख्या की दाएं से दूसरी और बाएं से दूसरी संख्याओं का योग कितना होगा। अब एक बात बताओ, राइट हैंड साइड से दूसरी कौन है? बोले सर 172, और फिर बोले लेफ्ट हैंड साइड से दूसरी कौन है? बोले सर 525, और 525 अगर इनकी संख्याओं का योग करेंगे तो 5 2 7, यानी यहां पे 697 बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। बोलो बात सही है कि नहीं? ये बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। यानी राइट हैंड साइड से जो सेकंड नंबर है 172 है, और यहां पर left hand, right hand side से 525 है और लेफ्ट हैंड साइड से 172 है, ठीक है ना। और फिर बोलूं कि इनका एडिशन क्या है, तो याद रखना इनका एडिशन 172 प्लस 525 is 697 will be the right answer, ठीक है ना। चलो इसका आंसर बताओ। 90% इसको सोच में पड़ जाओगे, गारंटी है, 90% सोच में पड़ जाओगे। जल्दी से सोचो इसका आंसर क्या होगा। मैं बार-बार कहता हूं कि इस तरीके का क्वेश्चन एग्जाम में आएगा, बस तुम्हें प्रैक्टिस करनी है और मुझे बताना है कि इस तरीके के क्वेश्चन कैसे सॉल्व करोगे। जल्दी से बताओ, अब जल्दी से सोचो, बहुत नजदीक है, मोर देन 4 4 3 2 नन कौन सा होगा, जल्दी से सोचो। अब देखो जब भी ऐसा क्वेश्चन आता है, मैं फिर से बोल रहा हूं कि क्वेश्चन करने का तरीका नहीं बदलोगे बेटा, आपकी तरह 36 लोग टहल रहे हैं। याद रखना तुम दुनिया से अलग तब हो पाओगे जब तुम्हें क्वेश्चन करने का तरीका पता चलेगा। जैसे उसने मान लो यहां पे एक नंबर दे दिया, अब तुम्हारे पास ये नंबर है 51794268 6368 है, बोले हाँ सर। अब इसमें याद रखना, अगर अब इसमें बोला जाए कि ऐसे कितने, how many such a pair of digit are there in the number 51794236 8, each of which is has many digit between them in the number as when they are arrange in the ascending order, यानी अगर सभी को हम असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज कर देते हैं, ठीक है ना, ठीक है, तो इनके बीच वही अंत, जैसे मान लो हम यहां पे लिखते हैं ना 1 2 3 4 5 6 7 8, ऐसे लिखते हैं, ऐसे लिखते हैं, बोले हाँ सर। अब जैसे इनके बीच वही फर्क है, जैसे मान लो 5 से 7 के बीच में बोला तो 5 के 7 के बीच में देखो, जैसे यहां 5 के 7 के बीच में एक नंबर आ रहा है तो कौन सा नंबर आता है उससे मतलब नहीं, लेकिन गैप वही है जो ओरिजिनल 1 से 9 तक लिखने में गैप आता है। तो बोले सर 1 हो गया। अगला अगर हम देखें 1 से 4 देखें तो 1 से 4 जाने में ये देखो एग्जैक्टली दो, दो, दो नंबर आ रहे हैं, वो दो नंबर कौन से आ रहे हैं मतलब नहीं है, लेकिन 1 से 4 में भी 2 नंबर आ रहे हैं, तो यानी वही गैप हो गया। आगे देखते हैं, अब जैसे 1 से 8 देखो, 1 से 8 जब हम देखते हैं तो जरा देखो 1 से 8 में 1 2 3 4 5 6, 1 से 8 के बीच में 6 नंबर आए, तो जरा देख ले तो 1 2 3 4 5 6, यानी 1 के बाद 2 3 4 5 6 7 8, डिट्टो वही गैप आ गया, यानी 3 हो गया। और फिर यहां पे 4 और 8 के बीच में 5 6 7 8, ये देखो 4 और 8 के बीच में 3 नंबर आए, यहां पे भी 4 और 8 के बीच में 3 नंबर आए, तो जैसे ये 4 हो गया। 4 के बाद अगर हम देखें 2 और 3, यहां पे भी देखो 2 और 3 एक साथ है, यहां पे भी देखो 2 और 3 एक साथ है, तो यहां पे भी more than 4 will be the right answer. बोलो हाँ या ना? तो याद रखना more than 4 will be the right answer. इसलिए कोई छीछा लेदर, मैं पेन से लिखूंगा ऐसे ऐसे छीछा लेदर होगा, मैं तुमको एकदम नीट क्लीन तरीके से सॉल्यूशन दिखाता हूं ताकि तुमको कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। चलो इसका आंसर बताओ, इसका आंसर बताओ क्या होगा। अब जरा सोचना, अगर ये चीजें, अब देखो ये चीजें तुमको 21 सेकंड में अगर नहीं कर पा रहे हो तो बेटा जी मैं प्लीज बोलता हूं कि आप लोग हमेशा टेस्ट सीरीज सॉल्व करते हो, स्पीड टेस्ट देते हो, लेकिन अगर ये ऑन स्क्रीन तुम्हारे सामने 21 सेकंड का टाइमर चल रहा है और अगर इस 21 सेकंड में नहीं सॉल्व कर पा रहे हो तो तुम अपनी तैयारी का अंदाजा लगा सकते हो। अगर उसने बोला five is fifteen is greater than 1, तो बस खुदा हमें ऐसी खुदाई न दे कि 15 के सिवा कुछ दिखाई न दे। 1 कहां है? बोले ये है, और बीच में अगर ये दूसरा परिवार है तो ये दूसरा परिवार है, आखिर दोनों का संबंध कौन स्थापित करेगा? बोले सर ये स्थापित करेगा। अब जरा देखो, बोलो तो 15 is greater than 16, 16 is greater than or equal to 10, 10 is greater than or equal to 1, greater than greater than or equal to, तो अगर ये साइन आ रहा है तो स्वाभाविक सी बात है 15 is greater than 1 will be the right answer. बोले सही है। 1 से 15 जाना है तो फिर से 1 से 16 जाएंगे, और 1 से 15 जाने का कोई सवाल ही नहीं पैदा होता। अगर ये चाचा आ गए तो इनके सही होने की कोई गुंजाइश ही नहीं है। बोलो हाँ या ना? तो स्वाभाविक सी बात है ओनली फर्स्ट फॉलो। जितना मैं टाइम देता हूं अगर उस टाइम लिमिट के अंदर सॉल्व कर रहे हो तो तो दद्दा ठीक है। और मैं बता दूं 90 डे का ये ब्लॉकबस्टर शो है, पूरी प्लेलिस्ट बनी हुई है, पूरा देख लेना, फिर मैं तुमसे पूछूंगा कि अतुल सर कितनी बातें सही कह रहे थे। नौवां क्वेश्चन तुम्हारे सामने, जल्दी से बताओ आंसर क्या होगा। जल्दी से लाइक एंड शेयर करो यार, जल्दी से पहले लाइक एंड अंगूठे वाला बटन दबाओ और जल्दी से लाइक एंड शेयर ठोको अगर मजा आ रही है तो। जल्दी से अंगूठे वाला बटन दबाओ यार, तुम लोग भूल जाते हो क्वेश्चन सॉल्व करने में।
और यही एक माध्यम है जिससे हम समझ पाते हैं कि आपको क्वेश्चन समझ में आ रहा है। How many such a pair of letter are there in the world Allahabad which has as many letter between them they have a English alphabet series. I think आप भी प्रैक्टिकल हैं इस क्वेश्चन से, बोले हाँ, कुछ नहीं करेंगे हम इलाहाबाद लिख लेंगे, ठीक है। अब अगर मैं तुमको, जैसा भी हम लोग नंबर वाला किए थे ना, इसमें नंबर लिख लें तो ये आसान नहीं, ये चरम पर आसान हो जाएगा, आसान नहीं हो जाएगा, ये एकदम चरम पर आसान हो जाएगा। बोले गुरुदेव ये तो हमको बिल्कुल वैसे ही दिख जाएगा। कैसे? जैसे देखो यहां पे अगर मैं कहूं ए बी तुमको एकदम सही से दिख रहा है, बोले sir A B C D E F G H ऐसे ही लिखते हैं, ठीक है। फिर हम जब लिखते हैं ए से डी तो हम कैसे लिखते हैं, ए बी सी डी, तो देखो ए और डी के बीच में दो आता है, ये देखो यहां पे भी ए और डी के बीच में दो है। आगे देखते हैं, अब देखो बी और डी के बीच में बोले तो बी सी डी के बीच में देखो एक आ रहा है ना, एक आ रहा है, तो यहां पे दो तीन चार, देखो दो के बाद दो और चार के बीच में एक का गैप होता है कि नहीं, दो तीन चार एक का गैप होता है, तो नंबर का गैप एकदम सीधा सीधा तुमको दिखाई दे जाएगा। अब देखो जैसे तुमको एच से, अब एच से डी मत देखो, चार से आठ देखो, चार के बाद पांच छह सात आठ, अब बताओ देखो यहां पे भी तीन आ रहा है, ये देखो यहां पे भी तीन आ रहा है, ठीक है ना। फिर अब जैसे तुमको यहां से फिर ये जैसे ए बी है उसी तरीके से ये ए बी है, भाई ए बी ए लिखा है, तो जैसे इसमें इसमें एक भी गैप नहीं है, वैसे इसमें इसमें भी एक भी गैप नहीं है, तो एक दो तीन चार, यहां पे तो ये पांच हो गए। बोलो बात सही है, then पांच will be the right answer, बिल्कुल सही जवाब है, ठीक है। तो नंबर से करोगे तो वो जल्दी समझ में आ जाएगा। अल्फाबेट में आई जे के L M N O M N, तो उल्टा सीधा जाने में, सीधा तो चले जाते हैं लेकिन उल्टा जाने में प्रॉब्लम हो जाती है, तो नंबर लिख लो ज्यादा समझ में आ जाएगा। हेट और आवर का कोड बताओ क्या होगा। इक्कीस सेकंड दोस्तों, अगर नहीं कर पाते प्लीज पेन गिरा देना, मैं तुम्हें देख नहीं रहा हूं लेकिन तुम्हारी ईमानदारी पे मैं भरोसा कर रहा हूं। इक्कीस सेकंड में पेन गिरा दोगे ये मुझे पूरा विश्वास है। इक्कीस सेकंड में पेन गिरा देना प्लीज। हेट और आवर का कोड बताओ क्या होगा। अब किसी ने कहा हेट, देखो एक साथ नहीं देखना, मेरे, मेरा एक उद्देश्य है ऑप्शन एलिमिनेट करना, ऑप्शन एलिमिनेट करना। मेरे को हेट का कोड ढूंढना है, मुझे हेट दिखाओ कहां है, पहले हेट दिखाओ, हेट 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 हेट, बोले गुरुदेव हेट ये है, हमने कहा थैंक यू। फिर बोले हॉरर कहां लिखा है, मैंने कहा हॉरर यहां है, तो हॉरर और कहीं लिखा है, बोले गुरुदेव यहां लिखा है, यहां लिखा है, हमने कहा अच्छा ठीक है, तो यहां पे भी इन तीनों में कुछ ना कुछ कॉमन होगा, इन तीनों में कुछ ना कुछ कॉमन होगा। तो बोले सर इन तीनों में अगर आप कॉमन देखें तो सर पी आई एस यहां है, पी आई एस यहां है, पी आई एस यहां है, तो हमने कहा चलो ठीक है हॉरर हट गया। हैरी को देखें तो बोले सर हैरी यहां है और हैरी यहां है, H E double R Y, तो अगर हैरी यहां है तो इन दोनों में भी कुछ कॉमन होगा, इन दोनों में भी कुछ कॉमन होगा। तो बोले सर यहां पे भी जेपीएस है, यहां पे भी जेपीएस है, यानी इसका कोड आई हेट का कोड आईपीपी हो गया, आईपीपी हो गया। अगर तुमको आईपीपी मिल गया तो दोस्तों आईपीपी मिल गया, अगर आईपीपी मिल गया, अगर आईपीपी मिल गया तो आई थिंक मुझे ये कंफर्म है कि आपको आंसर मिल चुका है। बोले सर आवर का क्या करें, हमने कहा कि आवर भाड़ में जाए। अब इसको तुम सरसरी निगाह से भी चेक कर लोगे, याद रखना सरसरी निगाह से भी चेक कर लोगे तो भी कोई माइकलाल ये नहीं कह सकता कि मेरे भाई का आंसर गलत है। याद रखना option observation is the best process to solve any question. दोस्तों ये तुम्हारा माई बाप है, इसको हमेशा याद रखना, क्योंकि इसी में से कोई सही आंसर है जो तुम्हें दिख रहा है, तुम पहचान नहीं पा रहे उसको, ठीक है ना। जल्दी से इसका आंसर बताओ, इसका आंसर बताओ क्या होगा। अब जरा देखो, अगर हम आपसे बोले कि सम फियर आर ड्रीम, अगर हम बोले सम फियर आर ड्रीम, तो अगर हम बोले सम फियर आर ड्रीम की बात करें तो ये देखो सम फियर आर ड्रीम, जितना दाम उतना काम, बाकी जय जय सीताराम। अब बोला ऑल ड्रीम आर ट्रू, पूरा ड्रीम क्या है भैया, ट्रू है, all dream are true, okay. No true is false, no true is false, ये याद रखना ये फियर है, ठीक है ना। No true is false, no true is false, ठीक है, चलो ठीक है। अब बोले some fear are not true, some fear are not true. पहली बात तो अगर हम केवल इतना देखें तो ये पूरा का पूरा पॉजिटिव स्टेटमेंट है, और तुम्हारी हिम्मत कैसे पड़ी कि तुम नेगेटिव पूछ लो भाई। अगर हम केवल इतने डायग्राम की बात करें, फियर और ट्रू की बात करें, तो फियर और ट्रू तो केवल इतने में ही मिला जा रहा है, और ये दोनों के दोनों पॉजिटिव हैं तो नेगेटिव कभी 100% फॉलो होगा नहीं। बोले अरे वाह, ये तो बिना डायग्राम के भी हम बता सकते थे। All dream can be false, all dream can be false, तुम सपने में भी सोच सकते हो all dream can be false, मतलब तुम सपने में भी एक आंसर सोच सकते हो कि all dream can be false सही हो जाएगा। भाई तुमने पिता से झगड़ा कर लिया है और तुम लड़के से संबंध रखने की सोच रहे हो। पिता से झगड़ा करने के बाद तुम ये सोच रहे हो कि तुम लड़के से संपर्क रख लोगे, आई डोंट थिंक सो, ठीक है ना। उसने बोला some fear are not true, भाई some fear are not true क्या यहां पे सही होगा? बिल्कुल नहीं सही होगा। तो इस बात को हमेशा याद रखना, यहां पे दोनों गलत होगा, ना ही पहला ना ही दूसरा। बोलो बात सही है? बिल्कुल सही जवाब है। चलो इसका जवाब बताओ। 99.9% 21 सेकंड में नहीं कर पाओगे। अभी मैंने टाइमर भी नहीं चलाया है, याद रखना, ये तो और समय हो गया, लेकिन ये मैं लिख रहा हूं फिर भी मैंने अभी तक टाइमर नहीं चलाया। टाइमर मैं अब चलाऊंगा तो भी नहीं कर पाओगे, गारंटी है, करके देख लो। मैंने टाइमर अब चलाया है तो भी नहीं कर पाओगे, मैं गारंटी लेता हूं, सोच के देख लेना, खुद बोलोगे अतुल अवस्थी सर सही कह रहे थे। समस्या तुम्हारी नहीं है, समस्या क्वेश्चन की है। क्वेश्चन तुमको झल दे रहा है। झल कैसे दे रहा है भैया? <laughs> उसने क्या किया, W यहां पे है तो X यहां पे है, यानी एक छोड़ के। फिर अगर ई आई यहां है, E अगर यहां है तो ई, ई आई की बात कर, आई फिर यहां पे है एक छोड़ के, फिर एट द रेट वन है तो एट द रेट वन है तो वन फिर है एक छोड़ के, अगर थ्री है तो थ्री फिर यहां पे इक्वल टू है एक छोड़ के, तो भाई अगला क्या होगा, फाइव होगा, यहां पे क्या होगा, फाइव होगा, और एक छोड़ के एफ होगा, यानी five F will be the right answer. और ये लेंथ ज्यादा है इसकी, एक इधर एक इधर एक इधर एक इधर चल रहा है, इसलिए थोड़ा कंफ्यूजन हो जाती है। और बहुत ही शानदार, बहुत ही शानदार, तुम लोग बहुत बढ़िया खेलते हो यार। Reasoning is a game show, याद रखना। ये कभी भी ऐसा क्वेश्चन नहीं है जहां पे तुम्हें प्रॉफिट लॉस, सीआईएसआई, सिंप्लीफिकेशन का आपस में रिलेशन है। यहां एक चैप्टर का दूसरे चैप्टर से दूर दूर तक कोई नाता नहीं होता है। जल्दी से आंसर बताओ कैसे करोगे। अब जल्दी सोचो। अभी किसी ने कहा कि सर क्या ख्याल है, अगर मैंने कहा सम नेटवर्क आर वीक, अगर उसने बोला सम नेटवर्क आर वीक, अच्छा बताओ मैंने कौन सी रॉकेट साइंस बना दी, जितना दाम उतना काम। जिन्होंने कभी जिंदगी में सिलॉग नहीं पढ़ा मैं उनकी बात कर रहा हूं। Only few weak are slow, only few weak are slow का मतलब क्या है? Only few weak are slow का मतलब क्या है? बोले सर सम, सम नॉट एक साथ, हमने कहा ठीक है। ऑल स्लो आर वर्क, ठीक है ना, ये वीक लिखा हुआ है, याद रखना ये वीक लिखा हुआ है, और ये क्या है, ऑल स्लो आर क्या है, वर्क है। तो ये मैं ऐसे बना दे रहा हूं, समझ जाना, ये ऑल स्लो आर वर्क है, ठीक है ना। All slow being weak is a possibility, पूरा स्लो वीक में जा सकता है, बोलो पूरा स्लो वीक में जा सकता है। अरे सुनो तो पहले, उसने बोला ऑल स्लो यानी ये पूरा जो स्लो है वो वीक में जा सकता है। इसने बोला सम नेटवर्क आर वीक है, only few weak are slow है, तो पूरा स्लो तो वीक में जा सकता है ना। अरे चाचा पहले ध्यान से समझो, इसीलिए मैं बोलता हूं कि फिर गलत करते हो तो बोलते हो कि अरे ऐसा नहीं सर ऐसा है, फिर बाद में सॉरी बोलने का कोई समय नहीं होता है। भाई ये पहला बिल्कुल सही है, पूरा वीक स्लो में नहीं जा सकता, पूरा स्लो वीक में जा सकता है, 90% गलत हो। अब बोलते हो सर मेरा बहुत अच्छी reasoning है, अब बताओ पूरा वीक कभी स्लो में नहीं जा सकता, पूरा वीक कभी, ए, वर्क में नहीं जा सकता, लेकिन पूरा वीक, पूरा स्लो वीक में आ सकता है, बिल्कुल सही है। Some work are weak, some work are weak, बिल्कुल सही है, यानी बोथ आर करेक्ट। अब तुम ओनली सेकंड कह रहे हो, तो दद्दा ये सोचने वाली बात है ना। मेरे सामने तो कह देते और यार, लेकिन ये जरा सोचो कि एग्जामिनर, एग्जामिनेशन सेंटर पे अरे यार करने वाला कौन होगा। इसका आंसर बताओ। सुनो पहले 21 सेकंड में सॉल्व ऐसे होता है, पहले एक लंबी सांस लो। अब 21 सेकंड में सांस लेने के बाद इससे पहले ऑप्शन हटाओ, कितने हट सकते हैं। बोले sir A is greater than Y, बोले sir I am really sorry ये गलत है, यानी ये वाला ऑप्शन एकदम ऐसे ऐसे हटा दो, नजर के सामने इसको लाओ ही मत, एकदम दफा कर दो। A is greater than Y, हाँ ये सही हो सकता है। A is greater than Y, ओहो A is less than Y है, ये एकदम साफ कर दो, मतलब निगाहों के सामने से ही हटा दो। तुम दिल ठोक के कहोगे सर मेरा गलत नहीं हो सकता। फिर ए से वाई की तरफ जाओ, बोले sir A is greater than Y, अरे हाँ ये भी सही हो गया। फिर ए से वाई की तरफ जाओ, बोले सर यहां पे ए और वाई में वो साइन है ही नहीं, तीन तो तुमने ऐसे हटा दिए और फिर तुम देखो कितना मस्ती फील करोगे। जेड से यू की तरफ जाएं तो बोले सर जेड से यू में Z is less than U, यहां पे सही है, लेकिन यहां से जेड के यू पे जाओगे तो यहां पे ये वाला साइन आ रहा है, इसलिए दूसरा भी हट गया और चौथा क्या हो गया, बिल्कुल सही हो गया। That's called option elimination is a झमाझम process to solve any question my dear. याद रखना इट्स अ झमाझम process to solve any question, बहुत ही शानदार तरीका है। ट्विंकल का कोड बताओ, ट्विंकल ट्विंकल लिटिल स्टार, जल्दी से आंसर बताओ। अभी सोचो सोचो, अरे सुनो, अरे ना रे बाबा, ट्विंकल कहां है? अब सोचे ट्विंकल कहां है, ट्विंकल कहां है, ट्विंकल ट्विंकल, बोले अरे सरकार ये है, अरे रुक जाओ दद्दा, ट्विंकल मिल गया, ट्विंकल मिल गया। अब स्टार यहां से हटाओ, यहां से उठाओ, ट्विंकल बचा, ट्विंकल। अब यहां से अगर बोले तो टीके कट गया, टीके कट गया, बचा क्या VK, VK it's a call also झमाझम, यानी वीके। ये 11 सेकंड का क्वेश्चन था, सही सही बताना 11 सेकंड का था कि नहीं, 11 सेकंड का था कि नहीं? बहुत ही शानदार, इट्स अ 11 सेकंड क्वेश्चन, बहुत ही शानदार। ठीक है दोस्तों, याद रखना option observation is the best process to solve any question. मेरे दोस्त तुम्हारे क्वेश्चन छूने के अंदाज से, जब जैसे कहते हैं ना कि हम गाड़ी चलाना सिखाते हैं, लहराता इंसान अपनी औकात के हिसाब से है। जिंदगी में कोई किसी को गाड़ी लहराना नहीं सिखाता है, लहराना इंसान अपने पोटेंशियल से सीखता है। कभी मैं गाड़ी ऐसे लहरा लेता हूं, अबे हम लोग भाई सिर्फ चलाना सिखाते हैं कि ये क्लच है, ये ब्रेक है, ये स्टीयरिंग है, इसको ऐसे करो, लेकिन लहराता वही है जिसमें जिगरा होता है, है ना। स्टंट हर व्यक्ति की बस की बात नहीं होती है। अब उसने मुझसे बोला डब्ल्यू से के के में क्या रिलेशन है, तो अभी सिर्फ मेरे को डब्ल्यू और के के सिवा कुछ नहीं दिखाई दे रहा, सब ब्लर है। डब्ल्यू और के कहां है, तो बोले सर डब्ल्यू और के की हम बात करें तो डब्ल्यू और के बिल्कुल गलत बात, बिल्कुल गलत बात। क्यों? क्योंकि यहां पे ग्रैंडफादर बोल रहा है, यहां पे चाचा पापा में ही बात खत्म हो जा रही है। डब्ल्यू से के, डब्ल्यू से के, बोले डब्ल्यू से के यानी झाव झाव हो रहा है, इट्स कॉल झाव झाव, मतलब एकदम बहसा बहसी हो रही है, यानी नो रिलेशन है। चलो गलत हो गया। डब्ल्यू से के, अगर डब्ल्यू से के की बात कर रहा है तो डब्ल्यू से के तो ये भी गलत हो गया, ये भी गलत हो गया। डब्ल्यू से के की बात करें, हाँ यहां पे सही हो गया। फिर डब्ल्यू से के की बात करें तो ये गलत हो गया। अब इन चाचा को तो हम देखे भी नहीं, इन चाचा को तो हम देखे भी नहीं, केवल पहले में ही हम जय जय सीताराम करके चौथा बता दिए। तो मैं ये बताता हूं, दैट्स कॉल्ड तूफानी। शास्त्रों में ऐसी चीजों को तूफानी कहा गया है। बहुत ही शानदार, ब्रह्मा के हाथ के बनाए सबसे आसान प्रश्न है, छूने का अंदाज बता देता है ये आदमी काबिल है यार, ये आदमी काबिल है, गजब तरीके से प्रश्नों को छूता है। बोलो बात सही है कि नहीं? बहुत ही शानदार। ये करके दिखाओ, बताने वाले को रोड के किनारे एक बीघा जमीन फ्री दूंगा मैं।
रोड की जहां तुम प्लॉटिंग कर सकते हो, लाखों रुपए कमा सकते हो, रोड के किनारे एक बीघा जमीन मानसिक रूप से, जिसने इस टाइम काउंटडाउन में बता दिया। अब जजमेंट के, अब देखो इधर यहां पे प्रॉब्लम क्या है ना, यहां पे छीछा लेदर है, ये छीछा लेदर सबसे ज्यादा है। बोले सर क्या छीछा लेदर है? समस्या इतनी है ना बेटवा कि जजमेंट ये जैसे लिखा हुआ है जजमेंट, जजमेंट का उसने बोला कि जैसे मान लो ये जजमेंट लिखा हो तो इसका उसने बोला दूसरा। अब जरा सुनो छीछा लेदर क्या है, दूसरा मतलब एक, फिर पांचवा एक दो तीन चार पांच, ये पांचवा, पांचवा के बाद छठवां ये हो गया, और फिर सातवां ये हो गया, यानी यू ई एम ई। इससे क्या बनाओगे? मुझे तो नहीं लगता चाइनीज वर्ड बने तो बने, हिंदुस्तान का कोई शब्द इससे नहीं बन सकता। बोले अगर कोई शब्द नहीं बनता है तो उसे जी कोड किया जाएगा। यहां पे बोला गिव, अगर बोला if no such a word can be made give answer G, तो हम जी बोल देंगे। जल्दी से तुम बता दो कुछ बन सकता है क्या? कभी नहीं बन सकता है। बोलो बात सही है। बहुत ही शानदार, बहुत ही लाजवाब, बहुत ही शानदार, जबरदस्त। जल्दी से अंगूठे वाला बटन दबाओ यार, कम से कम 300 लोग देख रहे हो। एक बात बताओ यार, तुम लोगों के लिए इतनी मेहनत करता हूं, लेकिन अगर एक भी लाइक नहीं है तो ये गलत बात है कि नहीं यार? कम से कम तुमको सिर्फ अंगूठे वाला बटन दबाना है और कहां जाना है। और ये मैं इसलिए नहीं कहता क्योंकि मैं तुम्हें देख नहीं सकता, सुन नहीं सकता, यही एक तरीका है जहां पे मेरे को समझ में आता है कि चलो तुम इंजॉय कर रहे हो, तुम्हें अब चीजें टफ नहीं लग रही हैं। तो जल्दी से अंगूठे वाला बटन दबाओ और आंसर बताओ क्या होगा। जल्दी से, जल्दी से 300 प्लस होना चाहिए, लाइक वाला बटन जल्दी से 300 प्लस होना चाहिए। जल्दी से लाइक करो, जल्दी से अंगूठे वाला बटन दबाओ और मेरे को बताओ आंसर क्या होगा। अभी बोला कानपुर लिखा हुआ है, क्या लिखा है? कानपुर लिखा हुआ है। मैं थोड़ा सा लिखता तिरछा हूं ना, इसलिए मेरे को थोड़ा सा डिजिटली लिखना पड़ता है, मैं थोड़ा सा तिरछा लिखता हूं, तो मैं सब बहुत, अब ये इतना सीधा लिखने के लिए मेरी मतलब पूरी बॉडी टेढ़ी करके तब मैं इतना सीधा लिख पाया हूं, तो ये मेरी मतलब अनुवांशिक समस्या है। A F K M Z P. अब किसी ने कहा सर यहां क्या हो रहा है, हमने कहा ज्यादा नहीं बोलो, देखो ज्यादा छाती पीटने की आवश्यकता नहीं होती। के का अपोजिट पी, इसका अपोजिट जेड, एन का अपोजिट एम, ठीक है ना। अ, अब यू, अब आर का अपोजिट, ये देखो पी का अपोजिट के, यू का अपोजिट एफ, आर का अपोजिट आई, बस अपोजिट लिखना है। तो अगर अपोजिट ही लिखना है तो U Z U Z U Z U Z, मतलब ए का अपोजिट जेड है तो ये वाई तो बिल्कुल हट जाएगा, ये पीछे से ही पता चल जाता है। तुम ऑप्शन एलिमिनेट कर लो ना, अब तुमको पीछे से भी पता है कि यहां पे भी एफ एन है, यहां पे भी एफ एन है, यहां पे भी एफ एन है, यहां पे भी एफ एन है। बोलो बात सही है। अब यहां पे कौन आना चाहिए, तो इस तरीके से 1 2 3 4 5 6 7 8, यानी आपस में डिवाइड करके केवल तुमको अपोजिट लिखना है, तुम्हारा आंसर आ जाएगा।
बोलो बात सही है कि नहीं? जल्दी से 300 लाइक होने चाहिए यार, जल्दी से 300 प्लस लाइक होने चाहिए यार, जल्दी से 300 प्लस लाइक करो। जितने लोग मेरे को देख रहे हैं जल्दी से लाइक एंड शेयर करो, फिर मुझे बताओ सबको मजा आ रही है कि नहीं, क्लास एंजॉय कर रहे हो कि नहीं, नई नई चीजें सीख रहे हो कि नहीं, कोई प्रॉब्लम हो, कोई समस्या हो, कोई परेशानी हो मेरे को बताओ, ठीक है ना। ये इट्स अ चूरनेस्ट क्वेश्चन मेरे दोस्त, प्रैक्टिस पे आ जाओ, एकदम धीरे छोटे क्वेश्चन से शुरुआत की है, हर रोज सिटिंग का लेवल बढ़ाता जाऊंगा, 90 दिन बहुत होते हैं, हर दिन सिटिंग पजल का लेवल बढ़ाता जाऊंगा। लेकिन क्या ये क्वेश्चन तुम 30 सेकंड में कर सकते हो, मतलब दो गुना बोल दो, 40 सेकंड में कर सकते हो? एक जादुई तरीका बताऊंगा ऐसे क्वेश्चन करने का, एकदम तरीके से हो जाएगा, एकदम जादुई तरीका सिखाऊंगा इसका कि इसको जल्दी से जल्द कैसे करते हैं, ठीक है ना। इसका दो बार टाइमर चला दूंगा मैं, दो बार टाइमर चला दूंगा। आंसर बताओ। अरे सुनो मेरी बात एक बार सुन लो, मेरी बात सुनो एक बार, मेरी बात सुनो और फिर मुझे बताना कि अगर अतुल सर सही कह रहे हैं कि नहीं, और चीजें आसान हैं, हम जानबूझ के उसे कठिन बना चुके हैं। मेरी बात सुनो, तुमको सिर्फ एक गोला बनाना है। बोले सर हाँ सर गोला बना लिया, आपने जितना कहा उतना हम कर लिए। अगर ये मेरी बात तुमके अनुचित लगे तो मुझे उसी जगह टोक देना कि नहीं सर आप गलत कह रहे हैं। तुम एक बार दिल पे हाथ रख के बोलो, किसी ने बोला H is not immediate neighbour of F, मेरे किसी काम की लाइन नहीं है, मैं बिल्कुल नहीं बैठाऊंगा। उसने बोला ओनली टू पर्सन, सॉरी उसने बोला only two person sit between A and F, भाड़ में जाए मैं कतई नहीं बैठाऊंगा। फिर बोला B is sitting immediate right of A, अगर उसने बोला कि सभी केंद्र की ओर देख रहे हैं तो ये क्वेश्चन अब मेरे लिए कितना आसान हो गया। B is sitting immediate right of A, तो हमने ए यहां पे बैठा दिया और इसे गोला कर दिया क्योंकि ये फिक्स है, और बी को यहां बैठा दिया, काम खत्म हो गया। बोलो हाँ है ना, बी या, अब मैंने यहां से क्यों बताया, क्योंकि यहां से कंफर्म था, ठीक है ना। आगे देखो दो सेकेंड, चलो हाँ हैंग हो गया था तो एक बार मैं बता रहा हूं। देखो अब जब भी मैं ऐसा बोलता हूं ये आसान क्यों हो जाता है, क्योंकि मुझे हमेशा पकड़ना क्वेश्चन वहां से जहां से मेरा काम बनता है। I don't like any type of छीछा leather. B is sitting immediate right of A, तो B is sitting immediate right of A, तो अगर ए यहां पे हो गया, ए यहां पे हो गया, तो बोले सर बी यहां पे हो गया, चलो ठीक है। एंड इज थर्ड, एंड मतलब कौन, एंड मतलब कौन, B, and is third to the left of G, तो स्वाभाविक सी बात है जी यहां पे हो गया, 1 2 3। अब देखो मैं बैठाता जा रहा हूं तो मेरे को अच्छा लग रहा है, क्यों? क्वेश्चन वहां से स्टार्ट करो जहां से डेफिनेट बयान दिया हो। Who is not immediate neighbour of D and C, यानी ना डी यहां पे आएगा, ना सी यहां पे आएगा, ना डी यहां पे आएगा, ना सी यहां पे आएगा, काम खत्म हो गया।
अब मैं अगली लाइन क्या पढ़ूं? लिसन प्रॉपरली, क्वेश्चन है, आने वाले क्वेश्चन और टफ होंगे, लेकिन ये आदत अगर पड़ी रहेगी कि मुझे अगली लाइन जो पढ़नी है वो ए के रिगार्डिंग पढ़नी है, बी के रिगार्डिंग पढ़नी है, जी के रिगार्डिंग पढ़नी है, इन्हीं के रिगार्डिंग लाइन पढ़ूंगा, नहीं होगा तो फिर लंबी डिस्टेंस वाली लाइन पढ़ूंगा, लेकिन पहले चेक कर लेता हूं। फिर यहां पे देखो लिखा E second to the right of A, E second to the right of A, तो यानी ई यहां पे बैठ गया, काम खत्म हो गया। बोलो हां या ना। F is sitting second to the left of the person who is an immediate neighbour of G, ठीक है ना। एफ जो है वो जी के निकटतम पड़ोसी का सेकंड लेफ्ट है, तो दद्दा यहां पे तो तुम एफ, यहां पे सेकंड लेफ्ट अगर किसी को एफ होना है तो एफ यहां पे तो नहीं बैठ सकता। क्यों नहीं बैठ सकता? अगर यहां पे कोई बैठेगा तो ये उसका सेकंड राइट हो जाएगा, यानी एफ को ये कंफर्म है कि एफ को यहीं बैठना पड़ेगा और जो भी यहां पे बैठेगा उसका ये सेकंड राइट हो जाएगा। और यहां पे देखो बोला है only two person sit between A and F, A और एफ के बीच में दो लोग बैठे हैं, ये देखो ए और एफ के बीच में दो लोग बैठे हैं, और डी और सी इसके इमीडिएट नेबर नहीं थे, तो या तो अब डी यहां पे आ जाएगा या तो सी यहां पे आ जाएगा, ये भी कंफर्म है, या तो डी यहां पे आ जाएगा या तो सी यहां पे आ जाएगा, क्योंकि डी और सी जी के पड़ोसी नहीं है, ये उसने पहले बोल दिया था, ठीक है ना। ये देखो बोला था ना who is not an immediate neighbour of D and C, तो एक ही बंदा बचा एच, वो यहां पे आ जाएगा और ये तुम्हारा क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। मतलब जब हम कॉन्फिडेंट होते हैं कि क्वेश्चन सॉल्व हम वहीं से करेंगे जहां से हमारे पास इंफॉर्मेशन तगड़ी है, वरना तुम क्वेश्चन में हाथ गिरा दो, ये गारंटी रखना। अभी मैंने एकदम लेवल की शुरुआत की है, क्वेश्चन में हमेशा चेन पढ़ी जाती है कि कौन किससे लिंकअप है, अगर वो नहीं मिला, मान लो नहीं मिला, तो हमेशा हम लंबी डिस्टेंस पढ़ते हैं, और अगर लंबी डिस्टेंस नहीं मिली तो हम हमेशा प्लेस एलिमिनेशन करते हैं कि हम प्लेस कहां से एलिमिनेट कर सकते हैं, और अगर प्लेस एलिमिनेट भी नहीं होता तो फिर हम इमीडिएट नेबर पढ़ते हैं कि कौन इमीडिएट है, क्योंकि वो इमीडिएट नेबर हमेशा दो प्लेस कवर करेगा, और ज्यादा से ज्यादा हमेशा आठ लोग या छह लोगों के क्वेश्चन ही पूछे जाते हैं। ये क्लर्क है, ये आईबीपीएस sbi PO प्री का प्री है, मेंस लेवल पे थोड़ा सा तामझाम किया जाता है जिसकी मैं क्लास में बताऊंगा, लेकिन ये याद रखना कि जितनी मैं सिटिंग पजल को उस लेवल पे आसान कर दूंगा कि तुम खुद बोलोगे कि कसम से सर ये इतना ही आसान था, हम जबरदस्ती इसको टफ समझने की कोशिश कर रहे थे। बोलो बात सही है कि नहीं? मजा आई कि नहीं सभी को? सभी को मजा आया? सभी को मजा आया? याद रखना आज का ये है एच डब्ल्यू क्वेश्चन जो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। दोस्तों मेरी क्लास कैसी लगी मुझे मेरा फीडबैक मेरे कमेंट बॉक्स में जरूर दिया करो। आप लोगों का प्रेम सम्मान इसी तरीके से मुझे मिलता रहे। फिर बहुत जल्दी हम लोगों को ऐतिहासिक क्लास ये 90 डेज में मैं तुम्हें पागल करके छोड़ूंगा, ये मेरा वादा है कि 90 डेज अगर तुम लगातार मेरे साथ जुड़े रह गए तो इस 90 डेज में मैं वादा करता हूं तुम ये जरूर कह दोगे कि सर कसम से क्वेश्चन छूने का वो अंदाज है मेरा कि जिस क्वेश्चन में हाथ लगा डाला वो क्वेश्चन हो गया झिंगा लाला। याद रखना ये एच डब्ल्यू है। मेरी क्लास कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में एक बार जरूर मेरा रिव्यू देना कि मेरी क्लास कैसी लगी, और आपके रिव्यू से ही मैं अपने अंदर बहुत से बदलाव करता हूं। सिटिंग अरेंजमेंट का ही डिमांड मेरे कमेंट बॉक्स में आया था, मैं हर रोज अब सिटिंग अरेंजमेंट एक जरूर लेके आऊंगा, हर रोज एक सिटिंग अरेंजमेंट लाऊंगा। एकदम ईजी से शुरुआत की है, मॉडरेट ले चलूंगा, हाई लेवल ले चलूंगा, फ्लैट फ्लोर कराऊंगा, डिफरेंट टाइप के पैटर्न के क्वेश्चन कराऊंगा, हर तरीके के क्वेश्चन कराऊंगा। लेकिन जो मेरा इसके बाद वीडियो स्ट्रीम होने के बाद कमेंट बॉक्स है, मुझे जरूर बताना क्लास कैसी लगी। एनर्जी बना के रखा करो, मौज लो, रोज लो, नहीं मिले खोज लो, लेकिन खुश रहो। दोस्तों आज इस तरीके से मैं आपको बता दूं कि मंथ एंड डिस्काउंट चल रहा है बेटा जी, ये प्लीज याद रखना। ये एक ऐसा कोड है वाई टू सेवन टू, यानी देखो ये कोड कभी देखो कैसा है, reasoning वाला दो सात दो, याद रखना दो सात दो, ये एक ऐसा कोड है जिससे तुम बैंक खरीदो, एसएससी खरीदो, टीचिंग खरीदो, आईआईटी जेई खरीदो, इंजीनियरिंग खरीदो, डिफेंस या यूपीएससी कुछ भी खरीदो, इस समय डबल वैलिडिटी चल रही है। याद रखना डबल वैलिडिटी चल रही है, और ये डबल वैलिडिटी जो चल रही है ये बात याद रखना, इस डबल वैलिडिटी में एक साल के लिए खरीदोगे तुम्हें दो साल के लिए मिलेगा। एक साल में तुम्हारा सिलेक्शन धरती पे कोई माइकलाल पैदा नहीं है जो इसे कर ले, और अगले साल ही अपने भाई को दे देना तो कम से कम उसका भी सिलेक्शन हो जाएगा। यानी चार इससे लेके पांच हजार रुपए के बीच में याद रखना तुम्हारे खानदान में दो चिराग रोशन हो जाएंगे, ये मेरा वादा है। तो ये क्लास कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताना, और अगर आप भी मेरा आंसर करते हैं तो रोज मैं ऐसे पहले थॉट ऑफ द डे लेकर आता हूं कि अगर ख्वाहिश है तो कुछ अलग करने की, अगर ख्वाहिश है कुछ अलग करने की तो दिल और दिमाग में बगावत लाजमी है मेरे भाई, दिल और दिमाग में बगावत लाजमी है। दिल कुछ और कहेगा, दिमाग कुछ और कहेगा। इसी कश्मकश को जिसने बैलेंस कर दिया जिंदगी में वही सफल इंसान है मेरे भाई। याद रखना, ये इस तरीके से होमवर्क दिखाऊंगा, आपका आंसर पूरे हिंदुस्तान को दिखाता हूं। और आज के जो स्टूडेंट थे जिन्होंने कमेंट बॉक्स में आंसर किया था उनका ये जवाब था। बहुत बहुत धन्यवाद, इन सभी के लिए जोरदार तालियां होनी चाहिए। ये और आगे के कुछ बच्चे, ये जितने बच्चे मेरे कमेंट बॉक्स में होते हैं सबका नाम मैं पूरे हिंदुस्तान में दिखाता हूं। तो मेरे कमेंट बॉक्स में एक बार जरूर बताना कि क्लास कैसी लगी। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। लव यू ऑल। मस्त रहो, खुश रहो, खुश रहो, तुम्हारे माँ बाप स्वस्थ रहे, संपन्न रहे, तुम्हारा तुम खूब संस्कारी रहो, यही बड़े भाई का या छोटे भाई का जो भी कह दो आशीर्वाद है। मस्त रहो, खुश रहो। कल फिर मिलेंगे, और लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलना। अगर चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लेना, क्योंकि सब्सक्राइब कर लोगे तो कोई होगा बताने वाला कि भाई चल अतुल अवस्थी सर की क्लास चल रही है, तो वहां बेहतरीन तरीके से हम क्लास करेंगे, ठीक है ना। चलिए, thanks a lot, thank you so much. एक बार कमेंट बॉक्स में जरूर बताना कि क्लास कैसी लगी। Thanks a lot, thank you so much, love you all.